जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज का हमारे सेशन में। दोस्तों आज का हमारा ये तीसरा टेस्ट है। टेस्ट वन और टू हमारा कंप्लीट हो चुका है। अगर आपने वो अटेम्प्ट नहीं किया है तो आपको हमारे इस चैनल के प्लेलिस्ट में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप वो टेस्ट दे सकते हैं। तीसरे टेस्ट में हम करने वाले हैं इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। ये सभी एग्जाम्स में काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, बढ़ते हैं हमारे पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है, सरकारिया आयोग निम्नलिखित में किससे संबंधित है? केंद्र और राज्य संबंध, चुनाव सुधार, भारत में प्रेस प्रेस की स्वतंत्रता, बैंक और वित्तीय क्षेत्र। तो सरकारिया आयोग जो है वो केंद्र और राज्य संबंध से संबंधित है। ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर रहेगा। सरकारिया आयोग का गठन जो है वो किया गया था 1983 में, ठीक है, 1983 में। ये सेंट्रल और स्टेट के बीच रिलेशन और उनके जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन है या पावर मेंटेनेंस है, शक्ति संतुलन, इन सभी की जांच के लिए इसका गठन किया गया था। इसके जो अध्यक्ष थे वो थे सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज राजेंद्र सिंह सरकारिया। इन्हीं के नाम पर इस आयोग को सरकारिया आयोग कहा जाता है। अगला प्रश्न है, लोकसभा का कोई सत्र किसके आदेश से स्थगित किया जा सकता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष या उपराष्ट्रपति? तो लोकसभा का कोई भी सत्र जो है वो राष्ट्रपति के आदेश से स्थगित किया जा सकता है। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, भारत के कितने राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए? ठीक है, ऐसे कितने राष्ट्रपति हैं जिनका, जिनके चुनाव में उनके समक्ष कोई विरोधी नहीं था? तो इस प्रश्न का सही उत्तर रहेगा ऑप्शन सी, दो राष्ट्रपति ऐसे हुए हैं जो निर्विरोध चुने गए हैं या जिनका निर्वाचन निर्विरोध हुआ है। ठीक है, पहले थे, पहले थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, सन 1950 से उन्नीस सौ बावन के बीच जो है वो निर्विरोध चुने गए थे। उसके बाद जब वो जब चुनाव में खड़े हुए तो उनके सामने विरोधी थे और इनके अलावा थे नीलम संजीव रेड्डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का बावनवां संशोधन किससे संबंधित है? तो सरकारी क्षेत्रों की नौकरियों में आरक्षण का प्रावधान, त्रिपुरा को स्पेशल राज्य का प्रावधान, मताधिकार की आयु 21 से 18 करने का प्रावधान या राजनीतिक दल बदल के विरोधी प्रावधान। तो बावनवां संविधान संशोधन संबंधित है राजनीतिक दल बदल के विरोधी प्रावधान से। ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। बावनवें संविधान में संशोधन में एक और अनुसूची जोड़ी गई संविधान में दसवीं अनुसूची जो दल बदल कानून का, ठीक है, दल बदल से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट के अनौपचारिक न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? अनौपचारिक न्यायाधीश या फिर आप इसे और कह सकते हैं तदर्थ न्यायाधीश, ठीक है, तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मंत्रियों की सलाह से राष्ट्रपति, राष्ट्रपति की अनुमति से सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। तो सुप्रीम कोर्ट में अनौपचारिक न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति की अनुमति से सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश करते हैं, ठीक है। इसकी जानकारी आपको अनुच्छेद 127 में मिल जाएगी, ठीक है। अनुच्छेद 127 में तदर्थ न्यायाधीश के बारे में बताया गया है। इनकी नियुक्ति तब की जाती है जब सुप्रीम कोर्ट में कार्यवाही को करने के लिए जो जजों की संख्या जो है अवेलेबल नहीं रहती है, तब राष्ट्रपति की अनुमति लेकर सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होते हैं वो एक्स्ट्रा और जजों की नियुक्ति सुप्रीम कोर्ट में करते हैं। अगला प्रश्न है, यदि राज्य नीति निदेशक सिद्धांत का सही से पालन नहीं कर रही है तो आम नागरिक किस न्यायालय में जा सकता है? उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, सत्र न्यायालय या किसी न्यायालय में नहीं। तो यदि राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत का सही से पालन नहीं कर रही है तो आम नागरिक जो है आपका किसी भी न्यायालय में नहीं जा सकती। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा, क्योंकि जो नीति निदेशक सिद्धांत हैं वो वाद योग्य नहीं है, ठीक है, वो वाद योग्य नहीं है, इसको, इसके लिए आप किसी भी कोर्ट में नहीं जा सकते हैं। इन, इसके बारे में कहा गया है कि यह एक ऐसा चेक है जिसे गवर्नमेंट अपनी इच्छा के अनुसार जो है नागरिकों को देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर का संविधान बनाया गया था उसी संविधान सभा ने जिसने भारत के संविधान को तैयार किया था, संसद द्वारा स्थापित एक विशेष संविधान सभा ने, राज्य द्वारा स्थापित एक विशेष संविधान सभा ने, या इनमें से कोई नहीं। तो जम्मू कश्मीर का संविधान बनाया गया था संसद द्वारा स्थापित एक विशेष संविधान सभा ने, ठीक है, ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची का प्रावधान, समवर्ती सूची का प्रावधान किस देश से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएसए या फ्रांस? तो समवर्ती सूची का प्रावधान भारतीय संविधान में लिया गया है ऑस्ट्रेलिया से। ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
जम्पर कट
भारतीय संविधान का अनुच्छेद 280 किससे संबंधित है? विधि आयोग, परिसीमन आयोग, चुनाव आयोग या वित्त आयोग? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 280 संबंधित है आपका वित्त आयोग से, ठीक है, ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार का कोई व्यक्तिगत मंत्री व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो केंद्र सरकार का कोई भी व्यक्तिगत मंत्री जो है वो व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के लिए उत्तरदायी रहता है। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाता है कि सामूहिक रूप से कि, किसके प्रति उत्तरदायी रहते हैं, तो सामूहिक रूप से वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं और व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के लिए उत्तरदायी रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा मिलान सही नहीं है? अनुच्छेद 360 वित्तीय आपातकाल, अनुच्छेद 368 संविधान संशोधन, अनुच्छेद 323 ए प्रशासनिक न्यायाधिकरण, अनुच्छेद 280 वित्त विधेयक। तो जो गलत मिलान है वह है ऑप्शन डी वित्त विधेयक। ठीक है, वित्त विधेयक के बारे में जो कहा गया है वो आर्टिकल 112 में बताया गया है और आर्टिकल 280 में वित्त आयोग के बारे में चर्चा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 9 के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? एक व्यक्ति जो किसी अन्य देश की नागरिकता को स्वेच्छा से प्राप्त करता है वह अब भारतीय नागरिक नहीं है। भारत के बाहर रहने वाले भारतीय मूल के कुछ व्यक्तियों की नागरिकता के अधिकार, कुछ ऐसे व्यक्तियों की नागरिकता के अधिकार जो भारत से पाकिस्तान चले गए हैं, संविधान के प्रारंभ में नागरिकता। तो अनुच्छेद 9 में बताया गया है कुछ ऐसे व्यक्ति जो किसी अन्य देश की नागरिकता को स्वेच्छा से प्राप्त करता है वह भारतीय नागरिक नहीं रहेगा। मतलब अनुच्छेद 9 में नागरिकता के अंत के बारे में बताया गया है। किसी भी व्यक्ति की नागरिकता तीन तरीके से समाप्त हो सकती है, अगर वो देश विरोधी कार्य में संलिप्त है, या अगर वो किसी दूसरे देश की नागरिकता जो है ग्रहण कर लेता है, या उसको भारतीय संसद द्वारा या मतलब विधि के विरुद्ध कार्य करता है तब उसे नागरिकता से वंचित कर दिया जाता है। तब आर्थिक योजना किस सूची में आती है? केंद्र सूची, समवर्ती सूची, राज्य सूची या इनमें से कोई नहीं। तो जो आर्थिक योजना का विषय है वो आता है आपका समवर्ती सूची में। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पहली बार किस राज्य में प्रयोग की गई? ठीक है, यहाँ पे आपको ईवीएम मशीन के बारे में पूछा जा रहा है कि ईवीएम मशीन सबसे पहले किस राज्य में प्रयोग किया गया था। तो सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, केरल में। ईवीएम मशीन सबसे पहले केरल में यूज़ किया गया था 1980 में। ठीक है, 1980 में जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें ईवीएम मशीन का सबसे पहले प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रिट जारी करने में सुप्रीम कोर्ट के आदेश आदेश है, उत्तरदाता उस कार्यालय के हकदार नहीं था जिसे वह पकड़ रहा था, या वह एक विशेषाधिकार था जिसका वह प्रयोग कर रहा था। उपर्युक्त घोषणा को निम्नलिखित रिट के रूप में जाना जा सकता है। तो यह जो रिट है वह है अधिकार परीक्षा, ठीक है, जिसको आप इंग्लिश में को वारंटो भी कहते हैं। इसमें कहा गया है कि कोई व्यक्ति जिस कार्य को करने के लिए ऑथराइज्ड नहीं है वो अगर मतलब उसका प्रयोग करता रहता है तो आप उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 32 के तहत को वारंटो लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम 1919 के अनुसार राज्य परिषद और विधानसभा परिषद का कार्यकाल इस प्रकार था। 1919 के अनुसार पूछा जा रहा है, ठीक है। भारत सरकार अधिनियम 1919 के अनुसार राज्य परिषद और विधानसभा परिषद का कार्यकाल कैसा था? तो राज्य परिषद का कार्य कार्यकाल था आपका पाँच वर्ष का, ठीक है। राज्य परिषद पाँच वर्ष और विधान परिषद का था तीन वर्ष। तो इस प्रकार से ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमतौर पर चुनाव आयोग के नियमानुसार पोलिंग बूथ मतदाता के घर से अधिकतम कितना दूर हो सकता है? एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर या चार किलोमीटर? तो आमतौर जो है पोलिंग बूथ मतदाता के घर से अधिकतम दो किलोमीटर की दूरी हो सकती है। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। भारत का संविधान लोगों को विभिन्न राज्यों में व्यापार, वाणिज्य और आवागमन का अधिकार प्रदान करता है। हालांकि इस प्रावधान के बावजूद भारत में एक राज्य भारत के अन्य राज्यों से माल के आयात पर कर लगाने के लिए कानून बना सकता है, बशर्ते अन्य राज्यों में भी ऐसा ही कर लगा हो। राज्य ऐसा कानून बना सकता है या नहीं, इसका निर्धारण कौन करता है? तो राज्य ऐसा कानून बना सकता है कि नहीं, इसका निर्धारण जो है संसद द्वारा किया जाता है। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। इसमें दो बातें कही गई है, ठीक है। इसमें कहा गया है कि भारत में एक राज्य भारत के अन्य राज्यों के माल आयात पर कर लगाने के लिए कानून बना सकता है या नहीं, तो ये कानून बनाया जा सकता है, ये बताया गया है आर्टिकल 303 में, ठीक है। और आर्टिकल 301 में एक और बात कही गई है कि आम जनता के हित में, ठीक है, और किसी क्षेत्र विशेष के कुछ हिस्सों में संसद जो है कुछ स्पेशल एक्ट या कुछ प्रतिबंध लगा सकती है। जैसे कि मान लीजिए अगर किसी राज्य में आपातकाल था, अब उस राज्य से कुछ चीज़ें उत्पादित होती हैं वो अन्य राज्य में बिकने के लिए जाती हैं, तो संसद ये कानून बना सकती है कि जिस राज्य में आपातकाल था उस टाइम पे, तो या मतलब इमरजेंसी थी या सूखा था या अकाल पड़ गया था, तो वो राज्य अगर किसी दूसरे राज्यों में कुछ सामान बेचता है अपने, तो संबंधित राज्य जो है टैक्स न ले, ऐसा कानून जो है संसद बना सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के सभी नागरिकों को एक विशिष्ट पहचान संख्या प्रदान करने की केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना का क्या नाम है? आधार, फोकस, परिवर्तन या इनमें से कोई नहीं। तो सभी नागरिकों को एक विशिष्ट पहचान संख्या प्रदान करने की प्रदान करने की केंद्र सरकार की जो महत्वाकांक्षी योजना है उसका नाम है आधार। ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर रहेगा। आधार कार्ड की जो घोषणा है आधार कार्ड बनाने की, वो की गई थी अट्ठाईस जनवरी अट्ठाईस जनवरी 2009 को, ठीक है। और सबसे पहला आधार कार्ड बना था उनतीस सितंबर 2010 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी राज्य में अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सामान्यतः अधिकतम कितनी अवधि के लिए लगाया जा सकता है? तो किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन जो है मैक्सिमम तीन साल के लिए लगाया जा सकता है, तीन वर्ष के लिए। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा, ठीक है। पहले जब मतलब जब राष्ट्रपति शासन पहले बार लागू होगा तो वो छः महीने के लिए रहेगा, फिर छः छः महीने करके इसको मैक्सिमम तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देते हैं? प्रधानमंत्री को, जनरल को, लोकसभा अध्यक्ष को या इनमें से कोई नहीं? तो राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति द्वारा लोकसभा के अध्यक्ष को दी जाती है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। इनमें से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? शिक्षा का अधिकार, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार या संपत्ति का अधिकार? तो फंडामेंटल राइट जो पहले था लेकिन अब नहीं है, ऑप्शन डी संपत्ति का अधिकार, ठीक है। इसको अब आर्टिकल 300 ए में रखा गया है, जो अब आता है कानूनी अधिकार में, संपत्ति के अधिकार में नहीं आता है। बाकी शिक्षा का अधिकार, समानता का अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार मौलिक अधिकार के अंतर्गत आते हैं। भारत के संविधान के अंतर्गत किसी भी नागरिक को राष्ट्रपति द्वारा आपातकालीन परिस्थिति में उसके जीवन तथा स्वतंत्रता से वंचित किया जा सकता है। किन्हीं परिस्थितियों में भी उसके जीवन तथा स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता है। केवल विधि द्वारा निर्धारित रीति के अनुसार जीवन तथा स्वतंत्रता से वंचित किया जा सकता है या इनमें से कोई नहीं। तो भारत के संविधान के अंतर्गत किसी भी नागरिक को केवल विधि द्वारा निर्धारित रीति के अनुसार ही जीवन तथा स्वतंत्रता से वंचित किया जा सकता है, ठीक है। जो संविधान में कहा गया है उन्हीं विधियों के द्वारा ही किसी भी व्यक्ति को मृत्युदंड या फिर उसके स्वतंत्रता का जो है हनन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन और कारण दिया गया है। कथन है, भारत संघ में मंत्रिपरिषद संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा दोनों के प्रति उत्तरदायी है। कारण, लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य संघीय सरकार में मंत्री बनने के लिए पात्रता रखते हैं। तो इसमें जो कथन है वो गलत है, ठीक है, तो ए गलत रहेगा और कारण सही है। भारत संघ में मंत्रिपरिषद संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा सभा के प्रति उत्तरदायी नहीं रहते, बल्कि मंत्रिपरिषद जो है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है केवल और केवल लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से, और व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति। लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य संघीय सरकार में मंत्री बनने के लिए पात्रता रखते हैं, यह कथन सही है। तो इस प्रकार से ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रह जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लोक लेखा समिति का अध्यक्ष लोकसभा द्वारा नियुक्त किया जाता है। लोक लेखा समिति में लोकसभा सदस्य, राज्यसभा सदस्य और उद्योग तथा व्यापार के कुछ जाने माने व्यक्ति सम्मिलित होते हैं। उपरोक्त कथनों में से कौन सा ऐसे सही है या है?
तो लोक लेखा समिति का अध्यक्ष जो है वो लोकसभा द्वारा नियुक्त किया जाता है, यह सही है। लोक लेखा समिति में लोकसभा सदस्य, राज्यसभा सदस्य और उद्योग तथा व्यापार के कुछ जाने माने व्यक्ति सम्मिलित होते हैं, यह कथन जो है वो गलत है। ठीक है, लोक लेखा समिति में केवल लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य ही पार्टिसिपेट करते हैं। लोकसभा से पंद्रह सदस्य और राज्यसभा से सात सदस्य, तो टोटल बाईस सदस्य होते हैं लोक लेखा समिति में। और लोक लेखा समिति का जो अध्यक्ष है वो लोकसभा द्वारा नियुक्त किया जाता है और लोकसभा में जो विपक्ष का नेता होता है वही लोक लेखा समिति का अध्यक्ष होता है। लोक लेखा समिति का काम होता है प्राकलन समिति द्वारा निकाले गए धन की व्यय की जांच करना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए। यहाँ पे सही जोड़ी मिलाना है आपको, कुछ व्यक्ति दिए गए हैं और उनसे संबंधित पद दिए गए हैं, इसको आपको मैच करना है। तो यहाँ पे नाम दिए गए हैं आपको दलवीर भंडारी, तो दलवीर भंडारी संबंधित हैं अध्यक्ष अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यू यू ललित, तो उदय उमेश ललित जो है वो अभी हैं भारत के मुख्य न्यायमूर्ति। फिर आएगा आपका राजीव कुमार जी, तो राजीव कुमार हैं अभी भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त, और के के वेणुगोपाल भारत के महान्यायवादी। तो इस तरीके से ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल हैं? मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम का प्रतिरोध, मादक पेयों और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियों के औषधीय प्रयोजनों से भिन्न उपभोग का प्रतिषेध। तो इसका सही उत्तर रहेगा हमारा ऑप्शन बी, केवल दो जो है वो सही है। मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम का प्रतिरोध, यह जो है आपका फंडामेंटल राइट्स में है, मौलिक अधिकारों में है। ठीक है, काफ़ी ईजी है, आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये कौन से आर्टिकल में दिया गया है। ठीक है, हम आपको हिंट दे देते हैं, आर्टिकल ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी फोर दोनों में से एक में है, वो आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि किसमें है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कॉलेज का विद्यार्थी अपने नगर की नगर परिषद में चुने जाने का इच्छुक है, उसके नामांकन की वैधता अन्य शर्तों के साथ साथ इस महत्वपूर्ण शर्त पर भी निर्भर होगी कि वह अपने कॉलेज के प्राचार्य से अनुमति प्राप्त कर ले, वह किसी राजनीतिक दल का सदस्य हो, उसका नाम मतदाता सूची में शामिल हो, वह भारतीय संविधान के प्रति निष्ठा की घोषणा दाखिल करे। तो कोई कॉलेज का विद्यार्थी है जो अपने नगर की नगर परिषद में चुने जाने का इच्छुक है, तो उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण शर्त दिए गए विकल्पों में से होगी कि उसका नाम मतदाता सूची में सम्मिलित होना चाहिए, तभी वह जो है चुनाव में मतलब चुनाव लड़ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि यहाँ मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं, संविधान लिखित है, जनता से सरकारों को चुने चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है, यहाँ राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं। तो भारत में प्रजातंत्र आधारित है कि यहाँ पर जनता का जनता के लिए जनता द्वारा शासन होता है, अर्थात जनता से सरकारों को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। तो ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा।
निम्नलिखित में से कौन लोकसभा की कार्यवाहियों में भाग तो ले सकता है किंतु मतदान नहीं कर सकता? लोकसभा अध्यक्ष, अटॉर्नी जनरल, लोकसभा उपाध्यक्ष और प्रधानमंत्री। तो लोकसभा की कार्यवाही में भाग लेंगे, क्या बोलते हैं, अपनी सलाह देंगे, अपनी बात रखेंगे, ठीक है, सभी मामलों में, लेकिन वोट नहीं डाल सकते। तो ऐसा पावर है सिर्फ अटॉर्नी जनरल का। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा, ठीक है। ये लोकसभा की सभी कार्यवाही में भाग लेंगे, अपना मत भी, मतलब क्या बोलते हैं, अपनी बात भी रख सकते हैं, लेकिन मतदान नहीं कर सकते। जब वोटिंग की बात आएगी तो वो वहाँ से बाहर आ जाएंगे या वहाँ बैठे भी रहेंगे लेकिन वोट नहीं करेंगे, ठीक है। अटॉर्नी जनरल के बारे में आपको आर्टिकल 76 में पढ़ने को मिलेगा भारतीय संविधान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अर्थात सी ए जी, ठीक है, comptroller and auditor general of India. Bharat के नियंत्रक तथा महालेखक परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति या वित्त मंत्री? तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति जो है नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। किसकी सलाह पर? प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। सी ए जी के बारे में आपको आर्टिकल 148 से 151 तक देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। संविधान के अनुच्छेद और विषय। तो अनुच्छेद 124 संबंधित है संघीय न्यायपालिका से, अनुच्छेद 5 संबंधित है नागरिकता से, अनुच्छेद तीन सौ बावन संबंधित है आपका आकस्मिक प्रावधान से या इमरजेंसी से, अनुच्छेद 245 संबंधित है आपका विधायी शक्तियों के वितरण से। तो इस प्रकार से ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या उस व्यक्ति को मंत्री के रूप में नियुक्त किया जा सकता है जो संसद का सदस्य नहीं है? नहीं, हाँ, फिर आपको दो और तथ्य दिए गए हैं। तो कोई भी व्यक्ति जो है वो मंत्री बन सकता है, लेकिन उसके लिए एक शर्त है कि मंत्री बनने के बाद या लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य बनने के बाद उसको छः महीने के भीतर जो है संसद का सदस्य बनना होता है, ठीक है। अगर किसी को भी प्रधानमंत्री या कोई भी कैबिनेट मंत्री बनाया जाता है तो उसको नियुक्ति के छः महीने के भीतर जो है संसद का सदस्य बनना किसी भी संसदीय क्षेत्र से चुनाव जीतना आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बलवंत राय मेहता समिति ने किस प्रकार की पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा की थी? त्रिस्तरीय, स्तरीय, द्विस्तरीय या इनमें से कोई नहीं। तो बलवंत राय मेहता समिति ने जो है वो त्रिस्तरीय पंचायत राज की जो है अनुशंसा की थी। बलवंत राय मेहता समिति, इसका गठन जो है आपका किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में। इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी थी उन्नीस सौ अंठावन में, ठीक है। त्रिस्तरीय पंचायती राज की अनुशंसा की गई थी इनके द्वारा। और पंचायती राज लागू करने वाला सबसे पहला राज्य था राजस्थान, ठीक है, राजस्थान। राजस्थान के नागौर ज़िले में सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई थी दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत कब की गई? तो प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत की गई थी 28 अगस्त 2014 को। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर रहेगा। प्रधानमंत्री जन धन योजना की घोषणा की गई थी 15 अगस्त 2014 को और इसकी शुरुआत की गई थी 28 अगस्त 2014 को। इसका मुख्य उद्देश्य था कि देश के प्रत्येक परिवारों के पास बैंक अकाउंट हो और उनका क्या बोलते हैं बैंक बैंक की जो सुविधाएं हैं वो उनको प्राप्त हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत मिशन योजना की शुरुआत कब की गई? स्वच्छ भारत मिशन योजना की शुरुआत की गई थी 2 अक्टूबर 2014 को। ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, यह नारा किसने दिया है? तो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, यह नारा दिया गया था मोहम्मद इकबाल के द्वारा। ऑप्शन बी सही उत्तर रहेगा। ठीक है, मोहम्मद इकबाल के द्वारा यह नारा दिया गया था। भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का संकल्प अर्थात उनको पद से हटाने का संकल्प निम्नलिखित में से कहाँ प्रस्तावित किया जा सकता है? केवल लोकसभा में, संसद की किसी भी सदन में, संसद की संयुक्त बैठक में, केवल राज्यसभा में। तो उपराष्ट्रपति के बारे में पूछा जा रहा है, तो उपराष्ट्रपति जो हैं वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, इसलिए उनको हटाने का या उन पर महाभियोग चलाने की जो प्रक्रिया है वो केवल राज्यसभा से ही प्रारंभ की जा सकती है। ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा PIL public interest litigation जिसको इंग्लिश में कहते हैं लाया गया, तब भारत के मुख्य न्यायमूर्ति कौन थे? Mohammad Hidayatullah, A M Ahmadi, A S Anand, P N Bhagwati. तो जब PIL public interest litigation लाया गया तब भारत के मुख्य न्यायमूर्ति थे P N Bhagwati. Option D इसका सही उत्तर रहेगा। ठीक है, ये 1970 से 1980 के दशक में लाया गया था। अब PIL होता क्या है? तो इसको लोकहित या जनहित याचिका कहते हैं। इसमें जो पीड़ित व्यक्ति है, ज़रूरी नहीं है कि वही कोर्ट जाकर अपने लिए अप्लाई करे। ठीक है, इसको कोर्ट स्वयं से पीड़ित व्यक्ति के लिए या फिर कोई दूसरा व्यक्ति भी पीड़ित व्यक्ति के लिए अप्लाई कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान में पुरुषों तथा महिलाओं द्वारा समान कार्य के लिए समान वेतन देने का बढ़ावा देने के लिए कोई उपबंध नहीं है। भारत के संविधान में पिछड़े वर्गों को परिभाषित नहीं किया गया है। तो इसमें से जो दो कथन दो है वह सही है। तो इस प्रकार से ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। भारत के संविधान में पुरुषों तथा महिलाओं द्वारा समान कार्य के लिए समान वेतन देने का बढ़ावा देने के लिए कोई उपबंध नहीं है, यह कथन गलत है। इसका उपबंध किया गया है आर्टिकल 39 में। ठीक है, आर्टिकल उनतालीस में महिला और पुरुष को समान कार्य के लिए समान वेतन देने का उपबंध किया गया है, जो directive principles of state policies में आते हैं, अर्थात राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में आते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार, ठीक है, क्षेत्रफल के अनुसार लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा निर्वाचन क्षेत्र है? कांगड़ा, लद्दाख, कच्छ या भीलवाड़ा? तो सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी, लद्दाख जो है वो क्षेत्रफल के अनुसार भारत देश का सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है। अगला प्रश्न है, परमाणविक ऊर्जा विभाग निम्नलिखित में से किसके प्रशासन के अधीन है? तो परमाणु ऊर्जा विभाग या परमाणविक ऊर्जा विभाग जिसको कहते हैं वो आता है आपका प्रधानमंत्री कार्यालय के अंतर्गत, ठीक है, पीएमओ ऑफिस के अंतर्गत ये इसको देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? लोक चुनाव में मतदान करना, वैज्ञानिक प्रवृत्ति विकसित करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, संविधान के प्रति निष्ठान रहना और उसके आदर्शों का सम्मान करना। तो डीपीएसपी के बारे में आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है, ठीक है, कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? तो सही उत्तर रहेगा ऑप्शन ए, लोक चुनावों में मतदान करना यह मूल कर्तव्य नहीं है बल्कि यह एक राजनीतिक कर्तव्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संचित निधि से निधि निकालने के लिए निम्नलिखित में से किसका अनुमोदन अनिवार्य है? तो भारत की संचित निधि से पैसा निकालने के लिए भारत के राष्ट्रपति, भारत की संसद, भारत के प्रधानमंत्री या संघीय वित्त मंत्री, किसकी, किसका अनुमोदन अनिवार्य है? तो संचित निधि से धन निकालने के लिए भारत की संसद का अनुमोदन अनिवार्य होता है। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय विकास परिषद की रचना करते हैं? राष्ट्रीय विकास परिषद की रचना किनके किनके द्वारा की जाती है? प्रधानमंत्री, अध्यक्ष वित्त आयोग, संघीय मंत्रिमंडल के मंत्रीगण, राज्यों के मुख्यमंत्री। तो राष्ट्रीय विकास परिषद में प्रधानमंत्री, संघीय मंत्री मंत्रिमंडल के मंत्रीगण और राज्यों के मुख्यमंत्री ये सभी सम्मिलित होते हैं। तो ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर रहेगा। यदि राज्यसभा किसी धन विधेयक में सारभूत संशोधन करती है तो तत्पश्चात क्या होगा? ध्यान दीजिएगा, इसमें पूछा जा रहा है धन विधेयक में, ठीक है। लोकसभा राज्यसभा की अनुशंसाओं को अस्वीकार करे या स्वीकार करे, इस विधेयक पर आगे कार्रवाई कर सकती है। लोकसभा विधेयक पर आगे कोई विचार नहीं कर सकती। लोकसभा विधेयक को पुनर्विचार के लिए राज्यसभा को लौटा सकती है। राष्ट्रपति विधेयक को पारित करने के लिए संयुक्त बैठक आहूत कर सकता है। तो यदि राज्यसभा किसी भी धन विधेयक में कोई भी संशोधन करती है या कोई भी सुझाव देती है तो लोकसभा उसको मानने के लिए बाध्य नहीं है। तो इस तरीके से ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर रहेगा, ठीक है। उनको ज़रूरी नहीं है कि वो उनकी राज्यसभा की अनुशंसाओं को माने या उस पर कुछ कार्यवाही करे। लोकसभा चाहे तो उसमें बदलाव कर सकती है और नहीं चाहे तो ज्यों का त्यों जैसा पहले था वैसे ही उसको पारित करके आगे बढ़ा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति किसके अंतर्गत आती है? परामर्शी अधिकारिता के अंतर्गत, अपीली अधिकारिता अधिकारिता के अंतर्गत, मूल अधिकारिता के अंतर्गत, रिट अधिकारिता के अंतर्गत। तो केंद्रों और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत की उच्चतम न्यायालय की जो शक्ति है वो सुप्रीम कोर्ट के मूल अधिकारिता के अंतर्गत आती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं कर सकता है? मुख्यमंत्री, महाधिवक्ता, राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य। तो राज्यपाल जो है वो राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति नहीं कर सकता, इसकी नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति। ठीक है, राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, हालांकि उनको शपथ जो है वो राज्यपाल के द्वारा दिलाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका वेतन भारत की संचित निधि पर पारित नहीं है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का वेतन, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य व अन्य न्यायाधीशों का वेतन, लोकसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का वेतन और महान्यायवादी का वेतन। तो महान्यायवादी का वेतन सही उत्तर रहेगा, क्योंकि महान्यायवादी जिनकी चर्चा आर्टिकल 76 में है, अटॉर्नी जनरल, इनको इनके पद के लिए किसी भी तरह का वेतन नहीं दिया जा, जाता, क्योंकि ये मतलब, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए भारत के किसी भी न्यायालय में जाकर केस लड़ सकते हैं, इसके अलावा ये प्राइवेट केस भी लड़ सकते हैं, इसीलिए इनको वेतन नहीं दिया जा-, जाता है। बाकी सारी सुविधाएं इनको दी जाती हैं, केवल वेतन नहीं दिया जाता है इनके कार्यों के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगर निगम से संबंधित कौन से कथन सही हैं? राज्यों में उनकी स्थापना संबंधित राज्य की विधानसभा के अधिनियम द्वारा जारी की जाती है। ये राज्य सरकारों के सीधे नियंत्रण और निरीक्षण में काम करते हैं। उनके विमर्शी कार्य कार्यपालकों, अ, कार्यपालक कार्यों से अलग होते हैं। उपरोक्त सभी। तो नगर निगम के संबंधित में सारे कथन सही हैं। राज्यों में उनकी स्थापना जो है संबंधित राज्य की विधानसभा के अधिनियम द्वारा की जाती है। ये राज्य सरकारों के सीधे नियंत्रण और निरीक्षण में काम करते हैं और उनके विमर्शी कार्य जो हैं वो कार्यपालक कार्यों के से अलग होते हैं। तो ये थे पॉलिटी के टॉप 50 MCQs। ठीक है, आपको अगली डेट पर अगला टेस्ट मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।